Hi friends, three six nine technique marriage commitment के लिए अभी कैसे uh, करने जा रहे हैं हम, वो देखिए। बहुत सिंपल रखना है। हम सबको पता है थ्री टाइम्स अपनी अपनी इंटेंशंस लिखनी होती है, फिर सिक्स टाइम्स लिखनी होती है, फिर नाइन टाइम्स लिखनी होती है, राइट? मतलब मॉर्निंग, आफ्टरनून और नाइट, तीन टाइम का ये सीन uh, हम लोगों ने सोच रखा है थ्री सिक्स नाइन के लिए, ओके। बट अभी हम ऐसा नहीं करेंगे, मॉर्निंग आफ्टरनून नाइट का नहीं रखेंगे, इसे सिर्फ और सिर्फ हम मॉर्निंग में ब्रह्म मुहूर्त में करेंगे, ठीक है। ब्रह्म मुहूर्त में आप, ब्रह्म मुहूर्त का मतलब हो गया कि आप जो भी चार बजे से लेके छः बजे तक के बीच में आप इस टेक्निक को करेंगे, थ्री सिक्स नाइन technique को, ओके। सिर्फ और सिर्फ Marriage Commitment के लिए मैं बता रही हूँ, जिनका Relationship स्ट्रांग है, बहुत हेल्दी चल रहा है, वो करेंगे इस चीज़ को। हाँ, अगर ठीक है Relationship है लेकिन फिर भी अभी लड़ाई है, कुछ है, बट आपको पता है कि उधर प्यार है, तो भी आप कर सकते हैं, it's okay, ठीक है। जो Soulmate मैनिफेस्ट कर रहे हैं वो भी कर सकते हैं इसको, बहुत बहुत अच्छा है उनके लिए भी, वो भी कर सकते हैं। उनके सेंटेंस चेंज हो जाएंगे, अफर्मेशन चेंज हो जाएगा। अभी मैं यहाँ पे सिर्फ Marriage Commitment के लिए बता रही हूँ कि Marriage Commitment के लिए आप मॉर्निंग में कैसे करोगे। प्लीज़ ध्यान रखिएगा, मॉर्निंग ब्रह्म मुहूर्त में ही करिए इसको, ओके। अगर बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम है किसी को कि मॉर्निंग में उठ ही नहीं सकते या कुछ लोगों की शिफ्ट्स होती हैं, तो वो लोग फिर रात में कीजिए, ओके। बट रात में करना is second option, सबसे टॉप प्रायोरिटी पे है। आप मॉर्निंग ब्रह्म मुहूर्त में करेंगे इसको। ये सिर्फ नाइन डेज करना है आपको, ओके। रिमेंबर, सिर्फ नौ दिन करने हैं आपको थ्री सिक्स नाइन एक्टिविटी, ठीक है। सो uh, सबसे पहले क्या करना है आपको, और ये वन टाइम ही है, मॉर्निंग में करना है। थ्री सिक्स नाइन दोनों एक ही, uh, ये तीनों के तीनों जो uh, लिखने हैं पैराज में जो भी हम लिखते हैं, ये सारा का सारा मॉर्निंग में ही आप लिख दोगे। अब यहाँ पे आते हैं हम, सबसे पहले थ्री टाइम्स हमें क्या लिखना है। थ्री टाइम्स का जो फर्स्ट पैरा है उसमें आप अपने स्पेसिफिक पर्सन का नाम लिखेंगे, सिर्फ और सिर्फ name, full name, okay, full name लिखेंगे। अब प्लीज़ यहाँ पे ये क्वेश्चन मत पुट कीजिएगा मुझे कि हम उन्हें इस नाम से बुलाते हैं, उस नाम से बुलाते हैं, ये नाम लिखें, वो नाम लिखें। I don't know how ये क्वेश्चंस भी आप लोग क्यों पुट uh, करते हैं। जो उनका रियल नेम है, मीन्स जो नेम उनके सर्टिफिकेट्स पे है वो नेम आप लिखेंगे, जो नेम आपके शादी के कार्ड पे छपेगा वो नाम आप लिखोगे, ओके। जिस नाम से आप बुलाते हो वो नाम नहीं कंसिडर होगा। ऑलवेज रिमेंबर, हमेशा कोई भी शादी से रिलेटेड आप काम कर रहे हो, इस तरह के क्वेश्चंस मत पूछा करिए कि हम उनको जिस नाम से बुलाते हैं वो नाम लिखें। वही नाम आपके शादी के कार्ड पे अगर छपना है तो प्लीज़ लिखिए, नहीं तो जो उनका पूरा नाम आपके कार्ड पे छपेगा जिससे आपको पता है कि हमेशा हमारे जो रियल नेम होते हैं वही कार्ड पे आते हैं। रियल नेम मतलब जो हमारे सर्टिफिकेट्स में नेम है वही कार्ड्स पे भी छपते हैं, वही नाम आप लोग कंसिडर करेंगे। कोई से भी Marriage का स्पेल है या कोई और एक्टिविटी है, हर जगह। Okay, so please remember this, ठीक है। तो उनका first I mean full name आप पहले सबसे पहले लिखेंगे three times, one two three. Okay, colour कौन सा यूज़ करेंगे तो रेड कलर का पेन लीजिए प्लीज़। ओके, नाइन शीट्स आप रख सकते हैं या फिर कोई अगर रजिस्टर आपने मेंटेन किया हुआ है तो उसमें आप नौ पेजेस आप रिजर्व करके रख लीजिए नाइन डेज के लिए। तीन बार आपने नाम लिखा, इसके बाद जो सिक्स टाइम है, सबसे पहले थ्री टाइम्स आपने लिख दिया, थ्री हो गया। Now three six nine की एक्टिविटी है तो इसके बाद सिक्स टाइम्स आएगा, फिर नाइन टाइम्स आएगा। सिक्स टाइम में आप इंटेंशन लिखोगे। ओके, पहले आएगा नेम, क्या आपका फोकस है, कहाँ पे आपका फोकस है। First thing is focus, second thing is intention, third is action, आप क्या एक्शन ले रहे हो। तो फर्स्ट है हमारा फोकस। फोकस कहाँ पे है? उस नाम पे, उस स्पेसिफिक पर्सन पे। तो सिर्फ नाम, कोई और थॉट इधर उधर नहीं रखना है, सिर्फ नाम पे फोकस है। नाम हमने लिख दिया, पर्सन पे फोकस है, तीन बार वो लिखा। सेकंड जो पैरा आएगा आपका सिक्स लाइंस का, वो हो गया आपके इंटेंशन। इंटेंशन क्या है? आपको Marriage Commitment मिलनी है, तो आपने लिखा है marriage commitment from so and so, उनका नाम अगेन, ठीक है। सो सिक्स लाइंस में आ गया marriage commitment from so and so. तो ये इंटेंशन है, first, second, third, fourth, fifth, six, छह लाइंस में सेम चीज रिपीट होगी, खत्म। अब नौ बार में जो सबसे लास्ट का पैरा है नाइन लाइंस का, वो हो गया आपके एक्शन uh, लेने की चीज़। अब यहाँ पे एक्शन क्या है? एक्शन सिर्फ इतना है कि उन्होंने मुझे Marriage Commitment दे दी है, ठीक है। सो आप इतना लिख सकते हो, he has given me marriage commitment, या फिर उनका नाम लिख के। ओके, अगर सपोज uh, कुछ भी नाम ले लेते हैं, हम राहुल ले लेते हैं, Rahul has given me marriage commitment. Okay, thank you thank you thank you universe. Nine lines में आपका, सॉरी यस नाइन लाइंस जो लास्ट का पैरा है उसमें आपका thank you thank you thank you word साथ में चलेगा। ओके, सो तीन बार thank you भी हर लाइन के साथ आपको लिखना है। So and so person has given me marriage commitment, thank you thank you thank you universe. इन्होंने मुझे Marriage Commitment दे दी है, धन्यवाद धन्यवाद धन्यवाद, जो हिंदी में लिख रहे हैं उनके लिए। बहुत सिंपल रखना है इसको। आपने लिखा, अब जब ये आपने कर लिया तो यहाँ पे आप Visualization का सेवनटीन सेकेंड भी इनकॉर्पोरेट करेंगे। बहुत सिंपल तरीके से आप टाइमर सेट कर लीजिए, सेवनटीन सेकेंड्स का नहीं, I would recommend कि प्लीज़ आप थोड़ा सा ज़्यादा चार पाँच सेकंड आगे करके और चार पाँच सेकंड बाद में करके आप एक टाइमर लगाइए, because जब हम स्टार्ट करते हैं टाइमर तो टाइमर तो एकदम से स्टार्ट हो जाता है, लेकिन हमारा ब्रेन टाइम लेता है, हमेशा टाइम लेता है, कुछ सेकंड चाहिए उसको एक जगह आने के लिए, फोकस पे आने के लिए। ओके, सो अभी वो एक दो सेकंड जब आप जैसे ही आइज क्लोज करोगे वैसे वो पास ऑन हो जाएगा, तो आप उस सेवनटीन सेकेंड में एक जगह हो। अब फोकस किस पे रखना है आपको? सिर्फ उस स्पेसिफिक पर्सन के नेम पे फोकस रखना है, उसके नाम के साथ उस कमिटेड वर्ड पे फोकस रखना है। इसके अलावा ध्यान कहीं भी नहीं जाना चाहिए। कैसे मिलेगा, कास्ट इशू है, पेरेंट्स नहीं मान रहे हैं, ये सब प्रॉब्लम्स पे नहीं, सिर्फ उस पर्सन का नाम आइज क्लोज करके एंड कमिटेड वर्ड पे कि कमिटमेंट मिल गई है, बस सिर्फ इस एक लाइन पे फोकस आपका रहेगा। ये ये Visualization आपका सेवनटीन सेकेंड का रहेगा और कुछ भी नहीं। सो, बहुत ही एकदम बिल्कुल बोलेंगे हम शार्प फोकस के साथ, ठीक है, आपको ये सेवनटीन सेकेंड Visualization का यहाँ पे इफेक्ट भी डालना है। इसीलिए ब्रह्म मुहूर्त में बोला है, क्योंकि ब्रह्म मुहूर्त में जब आप कोई भी चीज़ विजुअल विजुअलाइज करते हैं या कोई टेक्निक करते हैं, यस बहुत इफ़ेक्टिव होता है। क्यों होता है? क्योंकि उस टाइम पे हमारे थॉट्स भी एक जगह हैं, बहुत ज़्यादा फैले हुए नहीं हैं, क्योंकि सारा दिन जब हमारा बीतने लग जाता है तो बहुत सारी चीज़ें हमारे दिमाग में आती है, बहुत सारी घर काम हमारे साथ होते हैं, तो उन सब की थॉट्स हमारे अंदर चल रही होती है। इसलिए मॉर्निंग में एकदम फ्रेश उठोगे आप, माइंड भी फ्रेश रहेगा, थॉट्स भी कम रहेंगे और उस टाइम पे आप फोकस भी इजीली कर पाएंगे। एंड येस डेफिनेटली ब्रह्म मुहूर्त में डिवाइन पावर्स, एनर्जीज बहुत एक्टिव होती हैं और आपका जो वाइब्रेशन आप भेज रहे हो यूनिवर्स में वो भी बहुत हाई होगा, because rest of the world is is sleeping. आपको यही मानना है कि सारी दुनिया सो रही है, अभी आप ही जगे हुए हो, तो आपका जो वाइब्रेशन है वो डायरेक्ट यूनिवर्स में ट्रैवल कर रहा है, कोई हिंड्रेंस नहीं है, कोई ट्रैफिक नहीं है, कुछ नहीं है, बिल्कुल स्मूथ पाथ मिला हुआ है आपके वाइब्रेशंस को ऊपर जाने के लिए, आपके थॉट्स को ऊपर जाने के लिए। ये एक्टिविटी सिर्फ नाइन डेज करनी है। सेवनटीन मिनट्स का Visualization कर लिया। अब आपने जो भी थ्री सिक्स नाइन टाइम्स लिखा है उसको एक बार पढ़ लोगे आप, पढ़ने के बाद आप इसको बंद करोगे, ख़त्म activity. Okay, three six nine का फर्स्ट डे का एक्टिविटी ख़त्म। सेम चीज़ आप कल रिपीट करोगे, परसों रिपीट करोगे, नाइन डेज तक चलेगा। ओके, जब नौ दिन ख़त्म हो जाएंगे तब इन पेपर्स को फाड़ो, बिल्कुल फाड़ फूड़ करके इनको फेंक दो। ओके, अगर आपको लगता है मुझे जलाना है जला दो, जैसे भी करो डिस्पोज करो इसको, बिल्कुल ख़त्म करो। ओके, because आप इसको रखोगे, बार बार देखोगे, बार बार आपको लगेगा मैंने ये एक्टिविटी की अभी तक फुलफिल क्यों नहीं हुई, आप रोकोगे उसको। ओके, सो इस चीज़ को जो आपने किया है इसको अब इस थॉट को बिल्कुल हल्का रखो, जाने दो इसको ऊपर, इसको रिलीज करो यूनिवर्स में, होल्ड करके मत रखो, सोचते मत रहो इसके लिए बार बार कि हमने वो एक्टिविटी की थी अभी तक मिला नहीं रिजल्ट। हंड्रेड परसेंट मिलेगा। Three six nine is very very effective. और जब आप इतने फोकस के साथ कर रहे हो, स्पेसिफिक पर्सन का नाम लिख के, सिक्स टाइम इंटेंशन लिख के और नाइन टाइम्स एक्शन लिख के, फिर उसमें आप सेवनटीन सेकेंड की Visualization का जो पावर है वो डाल रहे हो, ब्रह्म मुहूर्त में कर रहे हो, तो सोचो कितना पावरफुल है ये, कितने आसानी से ये मैनिफेस्ट होगा। ओके, सो बहुत बहुत इजी भी है एंड बहुत हेल्पफुल है। सो this is something एक नए तरीके से हम लोग कर रहे हैं थ्री सिक्स नाइन। ओके, सिर्फ वन टाइम है मॉर्निंग की।
Activity. No afternoon, no night, सिर्फ मॉर्निंग में एक ही बारी में थ्री सिक्स नाइन तीनों हो जाना है, ठीक है। सो ये कर लिया आपने सुबह और नौ दिन तक, बस इसके बाद ख़त्म। इसके बाद let universal powers do their work, उनको अपना काम करने दीजिए आप लोग, और आप बेफिक्र होकर के और हैप्पी होकर के रहिए, सेल्फ Love में रहिए, सोचिए मत, आपने अपना काम कर दिया बस। अब एकदम जब हम अपना काम कर लेते हैं हम फ्री हो जाते हैं, बस वैसे ही फ्री हो जाइए आप लोग कि हमारा काम तो हो गया, बाकी जिसका काम है वो करे, ठीक है। सो बस ईजी रहिए, हैप्पी रहिए, लाइट रहिए, okay. And see miracles in your life, okay. Get marriage commitment soon, send success stories. <laughs> That's all guys. God bless you all. Stay positive, stay safe. Thank you so